हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे HOW TOStartFromFresh, मतलब कि यहाँ पे उन बच्चों के लिए बात करेंगे कि जो रिपीट लेना चाहते हैं, जो ड्रॉप लेना चाहते हैं, वो फिर से तैयारी करना चाहते हैं, वो मतलब अच्छे एक तरह से उनका रिजल्ट नहीं आ पाया जो चाहते थे, ठीक है। तो यहाँ पे उन सारी बातों को कवर करेंगे जो आपको एक अच्छे मतलब रिजल्ट की तरफ ले जाएंगे। होता क्या है कि आपको मिलता कितना है, छः से सात महीने मिलते हैं, अगर आपने अच्छे से यूटिलाइज नहीं किया है तो आपको फिर उसी जगह पे आ जाएंगे जहां से आपने स्टार्ट किया था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप छः से सात महीने जो आप ड्रॉप ले रहे हैं इसमें आप कौन सी गलतियां ना करें कि आपका रिजल्ट जो है वो अच्छा आ सके, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, ध्यान से देखिएगा और कुछ ना कुछ आपको जरूर सीखने को मिलेगा। और वो लोग बताएंगे भी जो लोग रिपीटर हैं कि कुछ फायदा मिला या कुछ रिलेट कर पा रहे हैं कि नहीं चीज़ों, क्योंकि वही लोग बता सकते हैं जिन्होंने एक साल ड्रॉप ले चुका है या फिर से लेना चाह रहे हैं, वो लोग अच्छे से समझ रहे होंगे इन चीज़ों को, ठीक है। तो यहाँ पे हम सारी बातों को कवर करेंगे कि सब्जेक्ट में आपको कैसे करना है, या कोचिंग लेना है तो कौन सी लेनी है, या सेल्फ स्टडी करना है तो कैसे करना है, या सब्जेक्ट जो भी हम लेंगे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, इन तीनों का भी हम एक डिटेल में बताएंगे कि कैसे क्या करेंगे कि आपका अच्छा एक तरह से सब्जेक्ट तैयार हो जाए कि आप कोई भी कंपटीशन निकाल पाए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दो तरह के स्टूडेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने डिवाइड किया है कि जैसे एक स्टूडेंट होगा और दूसरा स्टूडेंट होगा। इसमें क्या होगा, एक स्टूडेंट को आता है बट क्या होगा कि वो तीन घंटे जो होता है, तीन घंटे एग्जाम में यूटिलाइज अच्छे से नहीं कर पाया, उसके वजह से उसका रिजल्ट नहीं आ पाया। तो यहाँ पे हम लिख दिए हैं सब्जेक्ट, और इसका मतलब टिक का मतलब सही है कि ये इसको सब्जेक्ट आता है बट यहाँ पे अच्छे से यूटिलाइज नहीं किया, उसके वजह से क्या हुआ, रैंक उसका नहीं आ पाया। और दूसरा एक तरह के स्टूडेंट हैं जो कि इनको सब्जेक्ट उतना नहीं आता, और कैसे पता चलेगा कि आपको सब्जेक्ट आ रहा है कि नहीं, तो कोई भी आप एग्जाम ले लीजिए, जेईई मेंस ले लीजिए, jeeadvance ले लीजिए, चाहे यूपीटीयू ले लीजिए, कोई भी एग्जाम ले लीजिए, आप उसका पचास परसेंट भी क्वेश्चन कर पा रहे हैं, ठीक है, तो आपको एक अच्छा एग्जाम मतलब अच्छा माना जाएगा कि आपका तैयार है, ठीक है। अगर उसके बाद भी आप प्रिपरेशन करते हैं, एक साल तैयारी करते हैं, तो आपका निश्चित तौर पर अगर सही से किया है तो आपका कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाएगा। तो अगर पाँच पचास परसेंट आपको तैयार है, उसके बाद आप अच्छा और करना चाहते हैं तो आपका डेफिनेटली अच्छा होगा। आपको सिंपली क्या करना होगा वो भी हम अभी बताएंगे। यहाँ पे देखिए दूसरे होते हैं कि जिनको सब्जेक्ट ही नहीं उतना पता है, मतलब पचास परसेंट से प्रिपरेशन इनका कम है, मतलब इनको ज्यादा मतलब पता नहीं, बस पता है कि हाँ इतना होता है, मतलब अच्छे तरह से तैयार नहीं कि जितना पचास परसेंट करना चाहिए एग्जाम में वो नहीं कर पाते, तो उनके लिए क्या होना चाहिए, तो इनके लिए सिंपल है कि आप सब्जेक्ट को अच्छे तरह से पढ़ेंगे, आप बेसिक से पढ़ेंगे। मेन होता क्या है कि आप बेसिक से एडवांस जाएंगे तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, लेकिन आप सोच सोचेंगे डायरेक्ट कि एडवांस ही क्वेश्चन कर ले उसके बाद हम बेसिक सॉल्व कर लेंगे, तो ये नहीं होगा कभी। तो आप हमेशा ध्यान दीजिए दीजिएगा कि बेसिक सॉल्व करें, उसके वजह से हम एडवांस लेवल के क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे। कोई भी टॉपिक उठाए हमेशा बेसिक से ही कीजिएगा। इसका एक दो फायदे भी हैं कि जैसे आप मान लीजिए कि कोई एक क्वेश्चन सॉल्व करें, ठीक है, आप एक फार्मूला लगाए, फिर दूसरा क्वेश्चन पे दूसरा फार्मूला लगाए। अब क्या होगा कि आप बार बार फार्मूला चेंज कर रहे हैं, उसके वजह से क्या होगा कि आपका जो लास्ट में एग्जाम होगा उसमें बहुत सारे फार्मूले बन जाएंगे और ये आपको याद नहीं होंगे होंगे, ठीक है। तो ये आपके लिए एक तरह से डिसएडवांटेज है। तो आप बेसिक से जब भी जाएंगे तो आपका हमेशा अच्छा ही होगा और जब भी आएगा तो आप अच्छा कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम थोड़ा और देखेंगे, यहाँ पे उन बच्चों के लिए देख लेते हैं कि क्या होना चाहिए। कि यहाँ पे देखते हैं जैसे इन लोगों का तैयार तो अच्छा हुआ है, लेकिन हुआ क्या कि इनका जो तीन घंटे एग्जाम में जाने चाहिए थे वो अच्छे से नहीं जा पाए। तो उनका जो मेन रीजन होता है कि वो टेस्ट कम लगाए होते हैं। टेस्ट जितना देंगे उतना आपका प्रैक्टिस इंप्रूव होगा और उतना ही अच्छा आप कर पाएंगे एग्जाम में। तो आप उनके लिए देखिए पढ़ते भी रहिए और टेस्ट भी देते रहिए। इनमें है कि आपको एक तो पढ़ना है, इनके लेवल पे आना है, उसके बाद आपको टेस्ट देना है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आप प्लस पॉइंट में है कि आपका कुछ तैयार है, यहाँ पे इन लोगों को और मेहनत करना होगा जो इस टाइप के स्टूडेंट होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं कि अब देखिए दो तीन तरह के मतलब लोग लेते हैं कि सेल्फ स्टडी करते हैं या कोचिंग लेंगे। तो कोचिंग में दो तरह का होता है, एक आप देखे भी होंगे ऑनलाइन चल रहा है और एक ऑफलाइन। तो इस समय तो लोग प्रेफर कर रहे हैं ऑनलाइन वाला क्योंकि इस समय सिचुएशन सही नहीं है। लेकिन हम यहाँ पे ओवरऑल बात करेंगे कि जब सिचुएशन मतलब आप घर के पास हो, वहाँ पे कोचिंग अवेलेबल है तो आपको क्या लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे दो तरह के हो जाएंगे, ऑफलाइन और ऑनलाइन। तो यहाँ पे हम प्रायोरिटी वाइज ही रखे हैं कि क्या करना चाहिए। देखिए सेल्फ स्टडी और कोचिंग, तो इसमें हम जो प्रेफर करेंगे कोचिंग करेंगे। अगर आपके पास पैसा नहीं है, आपके पास उतना नहीं है, तो आप सेल्फ स्टडी पे भी जा सकते हैं। क्यों जा सकते हैं, इसका एक रीजन है कि जैसे आप कोचिंग में जाते हैं तो आपको मान लीजिए कि पाँच मतलब आठ बजे से क्लास चल रही है और एक बजे तक चल रही है, तो इसमें पांच घंटे आप पढ़ लिए, ठीक है। उसके बाद आप घर पे आए, उसके बाद भी पढ़ रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो एक शेड्यूल में होता है कि हमें ये करना है। सेल्फ स्टडी में क्या होता है, आप कहीं चले गए, आप मामा के घर चले गए या कहीं पर भी चले गए, तो वो आपका एक दिन बेकार हो जाता है, ऐसे ही बहुत दिन बेकार हो जाता है, ठीक है। तो ये आप गलती मत कीजिएगा, मतलब अगर कर पाए तो आप कोचिंग ले सकते हैं कि एक रूटीन में रहे। आप सस्ता मतलब कम पैसे वाला भी कोचिंग ले लीजिएगा, जिससे कि आपका मतलब एक डेली शेड्यूल रहे कि हमें ये करना है, ये करना है, ये फायदा रहता है, ठीक है। तो चाहे आप ऑनलाइन या ऑफलाइन ले सकते हैं। अगर इसमें हम बात करें ऑनलाइन और ऑफलाइन में, तो हम यहाँ पे प्रेफर करेंगे ऑफलाइन। अब इसमें क्या होता है, इसमें ऑनलाइन में क्या प्रॉब्लम है, इसमें क्या है कि कंसंट्रेशन जो है आपका बहुत ही ज्यादा रहता है, बहुत ही हाई कंसंट्रेशन लेवल, मतलब इसमें आपका सब बच्चे पढ़ते हैं तो आपका लेवल रहता है। यहाँ पे क्या होता है कि आपके मोबाइल में कुछ आ गया नोटिफिकेशन, या कहीं कुछ आ गया, या घर में ही कुछ प्रॉब्लम हो गया, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे। उसके वजह से जो कंसंट्रेशन मतलब दो घंटे का लेक्चर है तो वो तीन घंटे में होने लगता है कंप्लीट, या चार घंटे में होने लगता है कंप्लीट। तो ये प्रॉब्लम होती है ऑनलाइन वाले में, ठीक है। तो आपका यहाँ पे ऑफलाइन करेंगे। और एक और रीजन भी है कि जैसे आप जब भी लैपटॉप पे बैठते होंगे तो आप महसूस किए होंगे कि जैसे क्या होता है कि आपको थकान जल्दी हो जाता है, मतलब दिन भर आप देख रहे हैं तो वहां से जो रेज आती हैं, मतलब जो स्क्रीन रहता है उसमें से कुछ ना कुछ आपको रेज आती रहती है, वो आपको एक तरह से मतलब आलसी बना देता है। एक तरह से देखा जाए तो ये सारी रीजन है कि हाँ ऑनलाइन मतलब अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो ऑनलाइन कर सकते हैं, लेकिन अगर ऑफलाइन आपको मिल रहा है तो आप ऑफलाइन पे ही जाइएगा, ये आपके लिए बेटर होगा। क्योंकि आपको हम बता भी दिए कि दो घंटे का लेक्चर यहाँ पे तीन घंटा चार घंटा भी जा सकता है। यहाँ पे है कि कंसंट्रेशन लेवल भी इंक्रीज होता है, आपको बार बार नहीं देखने की जरूरत है। यहाँ पे ऑनलाइन में फिर होगा, जैसे बीस मिनट का वीडियो देखे फिर होगा कि पंद्रह मिनट फिर मतलब पीछे चले गए फिर से कि ये भूल रहे हैं ये होगा, तो ये सारी चीजें होती हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन में। मतलब सब कुछ बढ़िया है अगर आप कर पा रहे हैं, ठीक है। अगर नहीं है तो आप ऑनलाइन इस समय प्रेफर कर सकते हैं। अब यहाँ पे आ जाते हैं सेल्फ स्टडी, तो वहां पे हमने बताया कि इसका क्या डिसएडवांटेज है कि आप कोई भी काम करने लग गए या घर पे ही कुछ प्रॉब्लम हो गया, तो ये सारी चीजें रहती है। तो यहाँ पे आप इससे भी कर सकते हैं, हम ये नहीं करें कि इससे नहीं होता है, आप अगर नहीं है तो आप यहाँ पे भी सेल्फ स्टडी करके, लेकिन आप क्या कीजिएगा कि प्रॉपर इसका रूटीन बनाइएगा कि आपको करना क्या है, यहाँ पे पूरा शेड्यूल रहे कि आपको ये इस टाइम में ये करना है, इस टाइम में ये करना है, तो आप इन सारे जो पाँच से छः महीने हैं या छः से सात महीने हैं आप इनको इफेक्टिव यूज कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे कुछ और चीजें हम देख लेते हैं क्या होना चाहिए। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं ये जो हमें लगा कि आपको शेयर करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो भी कोचिंग आप लेते होंगे, ठीक है, तो आप कभी उनसे मत लीजिएगा, मतलब ऐसा मत सोच के लीजिएगा कि इसमें से जैसे सौ में से इसमें पचास बच्चे रैंक ला रहे हैं, ठीक है। होता क्या है हम आपको बता रहे हैं यहाँ पे कि ये जो पचास बच्चे हैं ना, ये पहले से ही इसमें से पच्चीस बच्चे रैंक लाए हुए रहते हैं या दूसरे कहीं ना कहीं कोचिंग के इनरोल्ड हुए रहते हैं, वो लोग इधर फोटो लगा देते हैं कोचिंग का प्रचार करने के लिए। तो आप कभी भी ये क्या कीजिएगा कि सौ बच्चे में से ये देख के मत जाइएगा कि यहाँ पे पचास बच्चे होंगे तो हम भी जाएंगे तो हो जाएगा। क्यों नहीं कीजिएगा, इसका एक रीजन है। जैसे आप कोई भी, आप बनारस का ही ले लीजिए या कहीं पे भी ले लीजिए, वहां से मान लीजिए कि पांच से छह बैच है, ठीक है, छह बैच मान लीजिए कि छह बैच चल रहे हैं, उसमें से होता क्या है, एक बैच होता है जो कि आप कुछ भी बोल सकते हैं या कोई नाम रख दिया जाता है, उसी से रैंक जो पचास आते हैं उसमें से मैक्सिमम चालीस रैंक जो होते हैं, जो चालीस बच्चे होते हैं इसी मतलब बैच में से आते हैं। वो जो मतलब पांच बैच एक्स्ट्रा जो बचे उनमें से दस बच्चे आते हैं, सिर्फ दस बच्चे, समझ रहे हैं। और एक बच, मतलब एक बैच का स्ट्रेंथ कितना होता है, तीन से चार सौ होता है, ठीक है। तो ये आप देख लेंगे कि आप ऐसा मत सोच के जाइएगा, होगा क्या कि यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही बैच पे अच्छे टीचर मिलेंगे और चार से पांच बैच वाले क्या होंगे, खराब टीचर मिलेंगे। तो यहाँ पे आपका जो साल होगा वो भी बेकार चला जाएगा। और आप समझ रहे हैं ना कि यहाँ पे आप देखे भी होंगे या सीनियर से बात करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसमें क्या है कि जब भी कोचिंग लीजिएगा तो आप सीनियर का हेल्प लीजिएगा या कोई कांटेक्ट हो जहां से पढ़ा हो तो आप एक बार जरूर पूछिएगा कि यहाँ पे किस लेवल का पढ़ाई होता है या बेसिक क्लियर कराते हैं कि नहीं या हार्ड क्वेश्चन ही कराते हैं आपको। अब हार्ड करने से क्या फायदा, आपको पचास से साठ परसेंट क्वेश्चन तो मॉडरेट और इजी से मॉडरेट ही आते हैं, यहाँ पे तीस परसेंट क्वेश्चन हार्ड आते हैं, तो आप तीस परसेंट नहीं करेंगे तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो कभी भी आप हार्ड के पीछे मत जाइए, आपका बेसिक मेन क्लियर होना चाहिए। तो ये चीजें थी जो बतानी जरूरी थी कि आप कभी भी इन बच्चों के पीछे मत जाइएगा कि इनमें से 50 रैंक आ रहा है इस कोचिंग से तो आप चले गए। होगा क्या कि आपको सिर्फ उन बैच में एडमिशन ही नहीं मिलेगा जो एक बैच होता है जिसमें से रैंक आती है, आप 5 बैच वाले में चले जाएंगे और उसमें अच्छे टीचर भी नहीं जाएंगे और होगा क्या कि आपका पैसा बर्बाद होगा और आप, हमें नहीं लग रहा है कि कोई 1 लाख रुपया दे के यहाँ पे एडमिशन कर लेगा, उसके बाद फिर से कोई एक और कोचिंग लेने का सोचेगा, ठीक है। घर पे भी नहीं बताएगा, उसमें जाएगा एडमिशन लेगा और 5 से 6 घंटे मतलब 8 से 11 बजे या 1 बजे तक आपका जो टाइमिंग रहेगा करेंगे भी, आपको समझ में भी नहीं आएगा। क्यों करेंगे? क्योंकि आपने पैसा दिया। तो ये आप गलती मत कीजिएगा। आप कभी भी कोचिंग लीजिएगा या ऑनलाइन लें या ऑफलाइन लें, किसी सीनियर से जरूर पूछ के लीजिएगा कि ये गलती आपको दोबारा ना मिले, क्योंकि 5 से 6 महीना जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने सही से यूटिलाइज नहीं किया तो आपको आने वाले समय में बहुत ही मतलब एक तरह से देखा जाए तो डिमोटिवेट फील करेंगे कि हमने ये गलत कर दिया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हमारे साथ हुई थी, तो ये हम आपके साथ बता दिए कि आप ये देखकर मत जाइएगा, क्योंकि हमारे साथ जो मैक्सिमम लोग थे वो मतलब 4 से 5 वाले बैच में ही आते हैं, क्योंकि होता क्या है कि एवरेज स्टूडेंट ही होते हैं तो वो 5 से 6 बैच में ही, ऐसा तो है नहीं कि रैंक लाए होते तो चलिए फर्स्ट बैच में आ गए, लेकिन होगा क्या कि एवरेज बच्चे जाते हैं वहां पे फिर से तैयारी करने के लिए उन्हें 5 बैच वाले में घुसा दिया जाता है और क्या होगा फिर उसके बाद आपको टीचर अच्छे नहीं मिलेंगे, कभी क्लास चल रही कभी नहीं चल रहा है। तो ये सारी चीजें थी, ये आप ध्यान दे लेंगे जब भी किसी कोचिंग में आप जा रहे हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि अगर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ना रहे या कैसे करना रहे तो आप मतलब खुद से कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो फिजिक्स के लिए अवेलेबल आप जानते भी होंगे कि फिजिक्स वाला इस समय बेस्ट है, और इसमें क्यों बेस्ट है ये भी एक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो है ना आपको एक सीढ़ी टाइप चढ़ा देंगे और क्या होगा कि आप 0 से लेकर आप 100% मतलब एडवांस तक भी आप जा सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। अब हम यहाँ पे बात करें केमिस्ट्री और मैथ का, यहाँ पे लेक्चर अवेलेबल है, लेकिन ये वाला बात नहीं है कि आप 0 से 100 तक चले जाएं, ठीक है। यहाँ पे 0 से आप 100 जा रहे हैं तो मैक्सिमम मतलब चांसेज है कि आपका 50 से 60% स्कोर हो जाएगा एग्जाम में, लेकिन यहाँ पे आपको कुछ टॉपिक अच्छे मिल जाएंगे। यहाँ पे भी बात करें मैथ में तो कुछ टॉपिक अच्छे मिल जाएंगे, ऐसा नहीं है कि जेई लेवल का या किसी भी लेवल का यहाँ पे आपको सीडी टाइप का मिल गया है कि आप यहाँ से जा रहे हैं और आपको 100% ही 50 से 60% क्वेश्चन आप कर ही पाए, ठीक है। तो ये हम अलाउ नहीं करेंगे कि आप फिजिक्स और केमिस्ट्री मतलब यहाँ केमिस्ट्री और मैथ के लिए आप कोई भी यूट्यूब ले, मतलब कोई टॉपिक देख सकते हैं, सिंगल टॉपिक आपको नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन पूरा टोटली डिपेंड नहीं हो सकते। दूसरी बात करें कि और आपको चाहिए लगता है कि ये कम है कंटेंट तो आप एनवी सर का लेक्चर देख सकते हैं या आप कोटा में जा सकते हैं, यहाँ पे भी आप अच्छे लेक्चर मतलब यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। तो ये टीचर बेस्ट है, आप फिजिक्स के लिए ये आप ले सकते हैं। केमिस्ट्री की बात करें तो ये देखिए एनसीईआरटी जो लिखे हैं ना, ये 50 से 60% हर एग्जाम में आता है, मतलब हर कोई भी एग्जाम हो 50 से 60% आता है। एडवांस में क्या होता है, जो एडवांस की बात कर रहे हैं वहां पे थोड़ा सा घुमा दिया जाता है, तो वहां पे थोड़ा सा आपको इसी का एप्लीकेशन पढ़ना रहता है, ठीक है। तो आपको इतना तो जरूर करना होगा, जो 4 बुक है इसको मतलब रट जाइए, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो रट जाइए, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर जेईई मेन दे रहे हैं तब तो आपका समझ लीजिए कि औषधि का काम करेगा, अगर आपने नहीं किया तो आपका कभी भी रिजल्ट नहीं आएगा। और मेनली जो होता है क्या है, केमिस्ट्री की वजह से ही अच्छे रैंक आते हैं, ठीक है। तो आप इनको मत छोड़ के जाइएगा, एनसीईआरटी जरूर से जरूर कवर कर लीजिएगा। और बात करें तो यहाँ पे कोई भी आप जैसा भी बताएं कि आप ऑनलाइन कोर्स ले सकते हैं या ऑफलाइन में भी ऐसे वीडियो देख सकते हैं, मतलब जहाँ से पूछ सकते हैं सीनियर से कि कौन सा अच्छा है। ऑर्गेनिक के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ये समझ में नहीं आता, तो आप अच्छे वीडियो लेक्चर देखिएगा या कोचिंग में जाइएगा जहाँ पे आपको ये चीज़ अच्छे मिले, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने से ही समझ के जाइएगा कि हम जा रहे हैं तो हमें कौन सा टॉपिक हमारा कमज़ोर है, क्या चाहिए, तो ये आप अपने से ही समझ के जाइएगा। क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि आपको जो भी कोचिंग में ज्वाइन करेंगे आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों अच्छा मिलेगा, कहीं केमिस्ट्री अच्छा मिलेगा, कहीं कहीं मैथ अच्छा मिलेगा, कहीं फिजिक्स मिलेगा। तो आप उस कोचिंग में जाइएगा जो आपका वीक है या आपको जिसकी जरूरत है, ठीक है। अगर हम मैथ की बात करें तो यहाँ पे देखिए एनसीईआरटी तो करना ही है, ये तो मतलब बेसिक है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे आप आर डी शर्मा, अगर आपका लेवल अच्छा है तो आप आर डी शर्मा अपने से भी कर सकते हैं, या किसी टॉपिक को नहीं समझ में आ रहा तो यूट्यूब का हेल्प ले सकते हैं, या आप अपना कोई भी एडवांस के लिए कोई भी बुक आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये सारी चीजें हैं जो आप अगर अच्छे से कर लिए तो आप, आप यकीन मानिए पाँच से छः महीने अगर मतलब जो भी पाँच से छः महीने अच्छे बुक से और अच्छे स्टडी लेक्चर या जो भी आप अच्छे फॉर्म में यूज कर लिए तो आपका डेफिनेटली कहीं ना कहीं सिलेक्शन हो जाएगा। तो मेन है कि आपको करना क्या है, यहाँ पे जब भी आप करें आप बेसिक से ही क्लियर करें, जब भी क्वेश्चन सॉल्व करें बेसिक से ही सॉल्व करेंगे तो आपको एडवांस तक भी आपको देखने को मिल जाएगा और कोई भी एग्जाम निकल सकता है। आप सिर्फ मेहनत कीजिए, ऐसा नहीं होगा कि आपका ये मेहनत बेकार होगा। अगर नहीं भी हुआ तो कहीं ना कहीं यूज हो जाएगा। तो जो लोग ट्वेल्थ पास आउट हैं वो एक साल ड्रॉप ले सकते हैं, अगर अच्छा हो रहा है तो अब सही है, नहीं, नहीं हो रहा तो एक साल ड्रॉप ले लीजिए। अगर जो फर्स्ट ईयर में ड्रॉप ले चुके हैं वो सोच रहे हैं कि एक बार और लें तो ले सकते हैं, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं होता है कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, लेकिन आपके ऊपर है कि आप कितना यूज कर पा रहे हैं। ये सारी चीज़ें थी जो हमें लगा कि आपको बता देना चाहिए। अगर आपके पास अगर कोई और क्वेश्चन बचता है या कोई और भी मतलब टॉपिक पे है तो आप कमेंट में कर सकते हैं। हम चाहेंगे कि उस वीडियो मतलब उस टॉपिक पे वीडियो बनाएं, जैसा भी होगा आप कमेंट में कर दीजिएगा, या कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप नंबर पे भी मैसेज कर सकते हैं। हम चाहेंगे कि मतलब आपको सही सजेशन दिया जाए, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कीजिएगा।